नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने अपको फाइंट 7A या फिर किसी भी ओपो मुबाईल में इंस अफिशेंट स्टॉरेच प्रॉब्लिम को कैसे आप स्वास्व एंपर दिखिये दोस्तों क्या होता है कि हम अपने मुबाईल में अपर हमारे पास से इसको अन्वांटेड जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यह देखने के बाद दोस्तों आप अपने स्टोरेज को 90 परसेंट आफ सेफ कर सकेंगे ठीक है तो दोस्तों चली बिना देर के वे शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपको आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं कहीं है तो अभी के अभी सबस्क्राइब कर देना और वीडियो कोई लाइक आवी के अभी कर देजेगा और दोस्तों यहां पे आपको बताँ ऑन-light पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल ज जो है हमें पता भी नहीं चलता है और हमारे mobile के inbued software से ही क्या होता है कि कभी-कभी बहुत सारे duplicate file create हो जाता है हमने photo कोई खीचा photo इसे open करना है ठीक है अभी दोस्तों यह application के जरीए से भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते है वीडियो के साथ बने रहीएगा तो दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है simply आपको यहां पर चलिए मैं back आता हूं यहां पर उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है full duplicate scan पर क्लिक करके यहां पर आपको scan now पर क्लिक करना है उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपका system के अंदर जितना भी images, videos, photos, music है वो सारा यहां पर scan होना शुरू हो जाएगा आप देख सकते हूं यहां पर scan हो चु 1.8 GB का आपके अंदर में fall to space जो है वो खाके रखाया अभी आपको क्या करना है यहां पर delete now पर आपको क्लिक करना है यहां पर delete now पर क्लिक करना है are you sure confirm कर दीजे ओके तो आपका जितना भी duplicate file है वो delete हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों यह था आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate file जो है वो delete कर सकते है अभी दूसरा तरिका क्या आए कि दोस्तों आपको अपने mobile के settings पर जाना है और इसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको application manager पर आपको जाना है हर mobile में अलग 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 शो होता है आपको mobile में शायद शो करें apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है अभी क्या होता है कि दोस्तों हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते हैवी application जैसी कि हो गया facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो है data हम search करते है login अगरा करते तो वह सारा details save होके रहता है ठीक है हमारा यहां पर inbuilt memory के अंदर तो इसी के वज़े से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी suppose कि मैंने facebook को open किया यहां पे app पे अभी यहां पे storage usage में चला गया तो आप देख सकते कि 417 total यहां पे mb यह मतलब लेके रखा है ठीक है अभी इस से हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पे click करना है और उस इतना ही है कि आपका facebook logout हो जाएगा आपको re-login करना होगा तो दोस्तों यह एक तरीका है एक एक one by one करके आप यह data clear कर सकते हैं हर application का ठीक है अभी third option क्या आएगी दोस्तों यह दी यह सारे करने के बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना mobile last option यह है कि आप अपना mobile को reset कर सकते है रिसेट करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाय था दोस्तों मैंने आपको बता द झाल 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